तो चलिए अब Tejashwi yadav का बात नए डीजीपी R S Bhatti ने मान लिया है। जी हाँ, Tejashwi yadav ने R S Bhatti से ये कहा था कि सभी को गिरफ्तार करिएगा, जो अपराधी हैं सबको गिरफ्तार करिएगा, किसी को छोड़ना नहीं है, चाहे वो राजद के नेता हो चाहे JDU के नेता हो। अगर कोई, कोई भी गलती करता है, अगर कोई नेता किसी तरह का कोई गलती करते पकड़ा जाता है, उसे पकड़िएगा, छोड़ना नहीं है, किसी को नहीं छोड़ना है। तो अब देखिए R S Bhatti ने Tejashwi yadav के बातों को मान लिया है और कहीं ना कहीं Nitish Kumar का जो भरोसा था वो भी जीत लिया है। Nitish Kumar का ये भरोसा था कि R S Bhatti जब बिहार में आएंगे तो अपराध मुक्त बिहार बना देंगे, अपराधी जो हैं वो डर से कांपने लगेंगे R S Bhatti का नाम सुनते ही। और हुआ वैसा ही, R S Bhatti ने Nitish Kumar का जो भरोसा था वो जीत लिया है और कहीं ना कहीं इसको लेकर Nitish Kumar भी अब बेहद खुश होंगे। पूरी कहानी क्या है हम आपको बताते हैं। R S Bhatti ने JDU विधायक gopal mandal के बेटा आशीष मंडल को गिरफ्तार कर लिया है। जी हाँ, आशीष मंडल पर यह आरोप था कि वो एक होटल में जाकर तोड़फोड़ किए थे और उसके बाद उस होटल के कर्मचारियों के साथ मारपीट किए थे, यहाँ तक कि फायरिंग भी किया था और लोगों को डराया भी था। इसको लेकर एक वारंट भी जारी हुआ था, लेकिन वो भागे फिर रहे थे। एसआईटी की टीम गठित करके आशीष मंडल को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। कहा यह जा रहा है कि JDU विधायक के बेटे पर जमीन कब्जा करने का और दस राउंड फायरिंग करने का आरोप था। अब आपको बता दें कि पूरी कहानी क्या है। दरअसल एलआईसी कॉलोनी के पास जमीन के विवाद को लेकर एक पक्ष के द्वारा दूसरे पक्ष के लोगों की जमीन कब्जा करने की और पिटाई करने का मामला था। इसी दौर-, दौरान आठ से दस राउंड फायरिंग की गई, जिसमें रवि नाम के एक युवक के सिर में गोली लगी थी। वहीं मारपीट की घटना में चार लोग घायल भी हो गए थे। पीड़ित पक्ष के लोगों ने अपनी जमीन पर कुछ काम कराने के लिए, के लिए वहां गए हुए थे और इसी दरमियान विधायक gopal mandal के बेटे आशीष मंडल और उनके सहयोगी वहां पर पहुंचे और ताबड़तोड़ फायरिंग कर दिया और उसके बाद उन लोगों के साथ मारपीट भी की। बताया जा रहा है कि JDU विधायक gopal mandal हमेशा वहां पर अपना वर्चस्व दिखाते रहते हैं और साथ ही साथ अब उनके बेटे भी वहां पर लोगों को डराते हैं। पूरी घटना bhagalpur की है और bhagalpur पुलिस ने आशीष मंडल को गिरफ्तार कर लिया है। तो कहीं ना कहीं नए डीजीपी R S Bhatti के आने से बिहार सरकार को मजबूती मिली है। JDU विधायक gopal mandal के बेटे आशीष मंडल की गिरफ्तारी हो गई है। आरोप था कि वो एक जमीन पर कब्जा करने गए थे और वहां पर 10 राउंड उन्होंने फायरिंग किया। उन लो-, जिसका जमीन था उन लोगों के साथ मारपीट की और उनके फायरिंग के दौरान एक युवक को सर में गोली भी लग गई थी और जिन लोगों के साथ उन लोगों ने मारपीट की थी उसमें 4 लोग घायल थे। अब पुलिस लगातार छापेमारी कर रही थी। एसआईटी की टीम गठित करके आशीष मंडल को गिरफ्तार कर लिया गया है और कहीं ना कहीं यही है असली R S Bhatti की कहानी। ऐसे ही R S Bhatti सुर्खियों में नहीं बने रहते। इसके पहले भी R S Bhatti की जब आप कहानी देखेंगे तो सरकार के ऊपर जो भी आरोप लगे या फिर सरकार के लोग ही अगर किसी आपराधिक गतिविधियों में शामिल रहते थे उन्हें R S Bhatti गिरफ्तार करवा लेते थे। अब JDU विधायक gopal mandal के बेटे आशीष मंडल की गिरफ्तारी हो चुकी है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.